Namaskar Doston, पीएम Modi ने R Praggnanandhaa से मुलाकात की तो वो ट्रोल हो गए। Praggnanandhaa वही हैं जिस पर आज पूरे देश को गर्व है। उन्होंने महज 18 साल की उम्र में वर्ल्ड कप में शतरंज के दिग्गजों को कड़ी टक्कर देकर देश वापसी की है। लोग उन्हें ग्राउंड मास्टर के नाम से भी जानते हैं। लेकिन ग्राउंड मास्टर की मुलाकात जब विश्व गुरु Modi जी से हुई तो सोशल मीडिया पर लोग विश्व गुरु को ट्रोल करने लगे। लोग कहने लगे कि क्या अब Modi जी Praggnanandhaa को भी चाल सिखा रहे हैं। दरअसल Praggnanandhaa ने Modi जी के साथ कुछ तस्वीरें शेयर की हैं। इसमें से एक फोटो में वो Modi जी को अपना सिल्वर मेडल दिखा रहे हैं, दूसरी फोटो में वो और Modi जी साथ में हंसते हुए दिख रहे हैं। वहीं एक और फोटो है जिसमें Praggnanandhaa, उनके माता-पिता और Modi जी साथ में खड़े होकर फोटो खिंचवा रहे हैं। ये तीनों तस्वीरें शेयर करके Praggnanandhaa ने लिखा है, माननीय प्रधानमंत्री से मिलना एक बड़ा सम्मान था। उनके आवास पर मुझे और मेरे माता-पिता को प्रोत्साहन देने वाले सभी शब्दों के लिए धन्यवाद सर। इसके अलावा एक और तस्वीर है दोस्तों जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। इस तस्वीर में एक तरफ Modi जी बैठे हुए हैं और दूसरी तरफ Praggnanandhaa, बीच में रखा है एक बहुत बड़ा सा चेस। Modi जी की नजरें चेस पर टिकी हुई हैं। बड़ी गंभीर भाव से Modi जी चेस को देख रहे हैं, जैसे कोई बहुत ही अद्भुत, कोई दिलचस्प वाला चाल सोच रहे हों। वहीं Praggnanandhaa Modi जी को देख रहे हैं, जैसे उनसे कुछ सीखने की कोशिश कर रहे हैं। इस फोटो को लेकर अब कई लोग Modi जी को ट्रोल कर रहे हैं। लोग Modi और Praggnanandhaa की इस मुलाकात पर और उनकी इस तस्वीर के बारे में क्या कुछ कह रहे हैं, आपको देखना चाहिए। काशीनाथ नाम के एक यूजर ने Modi जी पर तंज कसते हुए लिखा है, जीवन के शुरुआती कालखंड के 32 साल तक मैं एनसीसी का सक्रिय कैंडिडेट रहा। साथ ही साथ फ्री टाइम में मैं शतरंज का बेताज बादशाह हुआ करता था। 40 साल तक मैं विश्व चैंपियन का खिताब जीतता रहा। विश्वनाथ आनंद को मैंने ही शतरंज के गुर सिखाए, तुम अभी रंगरूट हो Praggnanandhaa. जैकी यादव नाम के एक यूजर ने लिखा है, शतरंज के नए जादूगर R Praggnanandhaa प्रधानमंत्री narendra modi से मिले, यहाँ से कोई भी बिना क्रेडिट दिए नहीं जाता है। वहीं अमृता त्रिपाठी नाम के एक यूजर लिखती हैं, Praggnanandhaa विजेता बनकर आया है तो उसके साथ आप फोटो खिंचाएंगे, लेकिन यही खिलाड़ी अगर कल को अपने ऊपर हुए किसी अन्याय के खिलाफ जंतर मंतर पर धरना प्रदर्शन करने नजर आएंगे तब आप आंखें फेर लेंगे। पिछले 10 साल से यही देख रही हूँ। दोस्तों, अब लोगों का तो ये भी कहना है कि कोई खिलाड़ी जीत कर आए तो प्रधानमंत्री narendra modi का फोटो सेशन होना तो बहुत जरूरी है। खिलाड़ियों के साथ फोटो सेशन के लिए Modi जी काफी तैयारी करते हैं। जैसे Praggnanandhaa से मिलने के लिए बढ़िया बड़ा सा चेस लगवाया गया ताकि फोटो बढ़िया आए। लेकिन जब यही खिलाड़ी सरकार से अपने हक या फिर अपनी न्याय की मांग करते हैं तब Modi जी इनसे क्यों नहीं मिलते, क्यों मुंह चुराने लग जाते हैं? आपको क्या लगता है, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।